युवाओं में हाई ब्लड प्रेशर, मोटापा और दिल संबंधी बीमारियां तेजी से बढ़ रही हैं। खासतौर पर ऑफिस वर्किंग और कॉलेज जाने वाले स्टूडेंट्स इसकी चपेट में तेजी से आ रहे हैं। नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ हमारा हेल्थ सेगमेंट सेहतनामा। आज हम बात करेंगे स्ट्रेस का क्या असर पड़ता है हमारे दिल पर। डॉक्टर्स के अनुसार बदलती जीवन शैली, फैट युक्त भोजन और अल्कोहल का बढ़ता सेवन इसका प्रमुख कारण है। डॉक्टर्स बताते हैं कि काम के दौरान पैदा होने वाला तनाव और थकान कोरोनरी हार्ट डिजीज का एक बड़ा कारण बनता है। प्रोफेशनल फील्ड में बढ़ता कंपटीशन और डेडलाइन भी युवाओं पर दबाव बढ़ा रहा है। इन कारणों की वजह से ही दिल से जुड़ी बीमारियां पैदा हो रही हैं। वर्किंग लाइफस्टाइल के बदलाव के कारण हृदय संबंधी शिकायतों का खतरा 10 से 15 परसेंट बढ़ गया है। चलिए अब जानते हैं किन चीजों से आपको सबसे ज्यादा असर पड़ता है। सबसे पहले तनाव। डॉक्टर्स ने बताया कि बच्चों को ऐसे टाइम में बचपन से गतिहीन शैली का सामना करना पड़ता है। एक्सरसाइज के लिए बच्चे समय नहीं दे पाते। लंबे समय तक तनाव में रहना या तनावपूर्ण काम करने से एड्रेनल और कॉर्टिसोल जैसे हार्मोन का स्तर बढ़ जाता है। इससे ब्लड प्रेशर बढ़ने लगता है और हार्ट की ब्लड सेल्स में ब्लड के थक्के जमने लगते हैं। इससे Heartattack के खतरे भी बढ़ जाते हैं। इसके साथ ही दूसरा बड़ा कारण है धूम्रपान। युवा धूम्रपान का शिकार तेजी से होते जा रहे हैं। स्मोकिंग उनके लिए एक फैशन ट्रेंड बन गया है। स्मोकिंग शरीर पर बहुत बुरा प्रभाव भी डालता है। सिगरेट में निकोटीन और टार जैसे हानिकारक तत्व होते हैं और कार्बन मोनोऑक्साइड हृदय की गति को रोकने के लिए पर्याप्त है। इसके साथ ही तीसरा बड़ा कारण है fast food. Fast food health के लिए नुकसानदायक होता है। तले हुए खाने में कोलेस्ट्रॉल ज्यादा होता है। लोगों को पकौड़े, जलेबी, समोसे जैसी चीजों का सेवन कम करना चाहिए। उन्होंने बताया कि जो डेंसिटी कोलेस्ट्रॉल खान पान के कारण दिल से जुड़ी बीमारियां तेजी से हो जाती हैं। अब जानते हैं कि कैसे आप अपने दिल को फिट रख सकते हैं। दिल को रखें फिट, रोजाना कम से कम 45 मिनट तक तेज चलें। डाइट का खास ख्याल रखें। खाने में ऐसे तेल का इस्तेमाल करें जो आपके शरीर में जमे ना। इसके साथ ही खाने में आप ऑलिव ऑयल और सफोला यूज करें। इसके साथ ही स्मोकिंग ना करें, नियमित योग करें। परिवार में हार्ट डिजीज हिस्ट्री हो तो नियमित हेल्थ चेकअप कराते रहें। और अगर आपको काफी ज्यादा और दिक्कत हो तो एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लीजिए। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे हेल्थ रिलेटेड टिप्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।